हाय गाइस, मैं js Yadav और बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। Let's talk about something very important, very crucial. कई बार मैं और आप क्या करते हैं, प्रैक्टिस करते हुए चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। गलती क्या होती है मैं आपको बताता हूँ। कुछ बच्चे ENGLISH में अपनी अप्रोच को सही नहीं करते। जैसे मैं एग्जांपल देकर एक बात आपको समझाता हूँ। पहले जरा एक एग्जांपल देखना। मैंने कहा टू, बहुत ध्यान से देखना, मैंने कहा two thirds of the pillars, two thirds of the pillars was repaired yesterday, was repaired yesterday. मेरी बात समझना, ये मैं ऑलरेडी आपको कॉन्सेप्ट पढ़ा चुका हूँ। इस सेंटेंस में अगर हम देखें तो ये क्या है, वर्ब है। क्या है? Yes, that is verb, right. और वर्ब के पहले जो कुछ लिखा होता है that is considered subject. उसे क्या कंसिडर किया जाता है? सब्जेक्ट कंसिडर किया जाता है, right guys. Now understand, try to understand. मैंने ये भी आपको बता चुका हूं कि कंजंक्शन, सॉरी, आपका जो सब्जेक्ट होता है वर्ब के पहले होता है, and your subject is always a noun और a pronoun. Your subject is always a noun और a pronoun, you know it, right. आपका सब्जेक्ट हमेशा क्या होगा? नाउन और प्रोनाउन होगा। लेकिन अगर कोई प्रपोजिशन आ जाए तो प्रपोजिशन के बाद वाला नाउन प्रोनाउन सब्जेक्ट नहीं होता। तो इसमें सब्जेक्ट क्या बना? टू थर्ड्स। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है, क्या अगला एग्जाम्पल देखोगे समझ आ जाएगा। जैसे मैंने कहा two thirds of the pillar, two thirds of the pillar were repaired, were repaired yesterday. तो वो हलवा क्वेश्चन नहीं है। Again and again I am telling you this thing. मैं बार बार ये चीज़ आपको पुनरावृत्ति कर, बार बार इस बात को रिपीट करके आपको बता रहा हूँ। ध्यान देने वाली बात यह है कि रूल्स रट कर नहीं लगाए जा सकते। Now understand, यहाँ जो वर्ब है वो क्या है? वर। ये हमारा पूरा क्या हो जाएगा guys? This would become your subject, right. ये सब्जेक्ट बन जाएगा। लेकिन ये क्या है? प्रपोजिशन। तो सब्जेक्ट एक्चुअली क्या होगा? टू थर्ड्स। कई लोग तो सोचते हैं कि टू थर्ड्स नहीं होगा, टू थर्ड होना चाहिए। वो मैथ्स का मैटर अलग है। Learn English only from the faculties who are teaching English, who teach English. Is that clear? Do not learn English from any other faculty. Do what? Because there are many technicalities involved learning competitive English, British, formal British English, है ना। कंपेटिटिव ENGLISH और फॉर्मल ब्रिटिश ENGLISH को सीखने के लिए बहुत सारी तकनीकियां होती हैं। It is not all about spoken English, ना गलती हो जाएगी। टू थर्ड्स ही होता है, टू थर्ड्स ही होता है। सब्जेक्ट हमारा टू थर्ड्स होगा, लेकिन आप जानते हैं कि टू थर्ड्स एक नॉन कॉम्पैक्ट नाउन है, मतलब ये वो नाउन है जिसका अपना पूरा मीनिंग नहीं होता। For that matter we have to consider the noun, the pronoun for which it has been used. याद रखना मैं क्या कह रहा हूँ, प्रपोजिशन के पहले वाला सब्जेक्ट होता है, लेकिन मैंने कहा था अगर उसका नंबर फिक्स ना हो तो हम हेल्प लेते हैं जिसके लिए ये यूज हुआ है। एक्चुअली ये जो टू थर्ड्स इस वाले एग्जाम्पल में है, वो एक ही पिलर का, देखो क्या लिखा है, द पिलर, इसका मतलब पिलर एक है, और अगर एक ही पिलर है और उसका दो तिहाई, इसका मतलब ये एक से भी कम हो गया। यहाँ पिलर वॉज नहीं, वर नहीं वॉज हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Two thirds of the pillar, यानी एक ही पिलर का दो तिहाई हिस्सा कल ही रिपेयर कर दिया गया था। Did I make it clear? Right? Parts में डिवाइड कर लो इसे, एरर बना लो, इंप्रूवमेंट कर लो या फिल इन द ब्लैंक करो। लेकिन यहाँ देखो टू थर्ड्स, इसका अपना कोई नंबर नहीं होता। जैसे दो हज़ार मुझे दे दो, दो तिहाई मुझे दे दो, जिनका नंबर नहीं होता वो रिलेटिव प्रोनाउन भी उसी कैटेगरीज में आते हैं। रिलेटिव प्रोनाउन भी जिनका नंबर नहीं होता वो क्या करते हैं, जिनके लिए यूज होते हैं वहां से नंबर ले लिया जाता है। इस बार जो आपका सब्जेक्ट है वो नंबर यहां से लिया जाएगा। और याद रखना ये क्या है, ये कैसा है, प्लुरल है, इसलिए यहाँ वॉज को हटाकर वर कर दिया जाएगा। आप सोच रहे होंगे सर हाँ इतना तो हम जानते हैं, आपने सिखा दिया है, लेकिन आगे देखो जो बच्चे रट कर करने की कोशिश करते हैं, बहुत ध्यान से देखेंगे समझेंगे। अगर मैंने कहा two thirds of the student was badly, was badly या वॉज के प्लेस पर अगर मैं वर लिख दूं, were badly injured, were badly injured. Now understand, ये हमारी क्या हो जाएगी, वर्ब, और ये पूरा क्या बनेगा, सब्जेक्ट, राइट। फिर वही बात हो गई, this is your subject, but the point is यहाँ ऑफ क्या है, कम ऑन गाइस, ऑफ क्या है, प्रपोजिशन है। तो जो आपका सब्जेक्ट होगा टू थर्ड्स होना चाहिए, लेकिन ये टू थर्ड्स क्या है, नॉन कॉम्पैक्ट नाउन है, है ना। जैसे मैं कहूँ दो तिहाई, एक मुट्ठी भर, है ना, एनफ, डजन। याद रखना मैं जो कहना चाह रहा हूँ, वो नाउन्स जिनका खुद में मीनिंग कंप्लीट नहीं होता वो नॉन कॉम्पैक्ट होते हैं। Is a clear? Right, ध्यान देना। इसलिए इस बार फिर हम नंबर कहाँ से लेंगे, इसके ठीक एडजेसेंट यानी इससे ले लेंगे। तो आपको क्या लगता है, स्टूडेंट सिंगुलर लिखा है तो क्या मैं यहाँ वर को वॉज कर दूं, ठीक हो जाएगा? क्या लगता है आपको? सेम ट्रिक अगर ऊपर वाली यहाँ अप्लाई करोगे, पिलर सिंगुलर था तो टू थर्ड्स को सिंगुलर ट्रीट करते हुए वर्ब को सिंगुलर कर दिया था। On the contrary two thirds को जिसका नंबर फिक्स नहीं होता, उसने पिलर्स के लिए जब वो यूज हुआ तो प्लुरल वर्ब लेना सही समझा, प्लुरल वर्ब यूज किया गया। तो क्या यहां भी वर्ब को सिंगुलर कर दूं? लेकिन ना, गलत हो जाएगा। आप सोचो एक ही स्टूडेंट का दो तिहाई हिस्सा बुरी तरह से घायल था। क्या आप किसी व्यक्ति को, किसी इंसान को टुकड़ों में काउंट करते हैं, टुकड़ों में उसकी बात करते हैं कि तुम्हारे शरीर में से एक तिहाई हिस्सा जो है वो बड़ा अच्छा है और दो तिहाई हिस्सा निहायत शैतान है? ऐसा कहाँ होता है? याद रखना, इसलिए मैं बार बार कहता हूँ जब लेवल ऊपर जाता है एग्जामिनेशन का, it is not all about marking up the rules और फैक्ट्स, लॉजिकल होकर समझना होगा। यहाँ two thirds of the student was नहीं किया जाएगा, बल्कि यहाँ स्टूडेंट्स कर दिया जाएगा। इसका मतलब है कहीं किसी यात्रा में किसी जगह कई छात्र थे और उनमें से दो तिहाई छात्र बुरी तरह घायल हो गए थे।
आप एक ही छात्र का दो तिहाई हिस्सा घायल नहीं कर सकते हैं। Is a clear? No, आप पार्ट्स में नहीं बात कर सकते हैं। तो यहाँ वर तो रहेगा लेकिन ये बदला जाएगा। I hope आपको बात समझ आ रही होगी। ऐसी पेचीदा बातों को समझने के लिए बाकी वोकैबुलरी आप जानते ही हैं, पिक के थ्रू, ऑडियो विजुअल उनके थ्रू, ठीक है। ऐसी कई बातें आपने देखनी है, समझनी है। मेरी बात समझ आ रही होगी, राइट। एक और चीज, एक और चीज, एक एग्जाम्पल में लिख रहा हूं, इसका आंसर आप मुझे भेजेंगे, ठीक है। कमेंट कर मुझे बताएंगे कि इसका आंसर क्या होना चाहिए। जैसे मैंने लिखा three fourth, three fourth of the question, of the question was wrong, है ना। और इसे मैंने पार्ट में डिवाइड कर दिया, A part, B part, C. अगर आपको लगता है इसमें कोई एरर नहीं है तो आंसर क्या हो जाएगा, डी। नो एरर मतलब डी। और ये पार्ट क्या हो गया, ए, और ये क्या हो गया, बी, और ये क्या हो गया, C. Is it clear? A B C D. Comment कर आप मुझे बताएंगे कि ये, ये आपका होमवर्क है। कमेंट कर मुझे बताएंगे किस पार्ट में क्या गलती है। Three fourth of the question was wrong, you will have to tell me, right. बहुत ध्यान से देखो, आगे चलते हैं चीज़ों को देखते समझते हुए। आज मैं आपके लिए कोई बहुत बड़ी, एक बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन, पीस ऑफ इंफॉर्मेशन लाया हूं, जिसका आपको एक बहुत मुद्दत से था इंतजार, वो घड़ी आ गई है और कमर कसकर हो जाओ तैयार। इस बार अपनी तैयारी को आप देंगे एक नया, एक लास्ट अटेम्प्ट देते हुए, एक अंतिम, कहते हैं इस बार एसएससी पार, इस बार एग्जामिनेशन पार, और अच्छे अच्छे जाएंगे तुम्हारे सामने। जी हाँ, मान लो हार, इस बात को समझेंगे और आगे चलेंगे जो मैं बताना चाह रहा हूं। तो स्पेशल बैच आ रहा है बच्चे आपके लिए, याद रखेंगे आपकी डिमांड पर बार बार मैं बता रहा हूं। और हाँ, दोनों स्पेशल बैचेस आपके लिए आ रहे हैं। मैथ्स स्पेशल बैच देखेंगे आप, मैथ्स स्पेशल बैच आपके लिए आ रहा है बच्चे, ध्यान रखेंगे। मैथ्स स्पेशल बैच में you will have two faculties teaching you people maths. जो मैथ्स पढ़ाएंगे आपको दो फैकल्टीज हैं, एक आपके अपने धनंजय सर जो आपको पढ़ाएंगे अरिथमेटिक, जो फेमस है अपने लहरिया कट के नाम से, और वो आपको रूबरू कराएंगे ऐसे कॉन्सेप्ट से, ऐसी बातों से जिनके बारे में आपने शायद कभी सुना और देखा भी ना हो, अनसुनी अनकही बातें, महारत हासिल करके बैठे हुए हैं। और बात करेंगे आपके धनंजय सर अरिथमेटिक को पढ़ाएंगे। और उसी बैच में एडवांस का जो पार्ट होगा उसकी बात की बात करेंगे आपके आशुतोष सर, वो पढ़ाएंगे आपको। उनका एक अपना मेथड जाना जाता है जो कहा जाता है शायद बाहुबली मेथड, राइट। तो उस स्पेशल बैच में बात करेंगे अर्थमेटिक की धनंजय सर, और एडवांस की बात करेंगे आशुतोष सर। याद करना date and time, remember don't forget it. Date 18 दिसंबर, 18 दिसंबर है। टाइम की बात करेंगे 11 ओ क्लॉक है। बाकी और मैं बात करूंगा ENGLISH मैं यानी JS Yadav, I JS Yadav will be teaching you English, exhaustively covering each and everything, सब कुछ कवर करते हुए, vocabulary, comprehension, PYQs and grammar, everything would be covered in the batch. और क्या-क्या कवर किया जाएगा बिल्कुल जुड़े रहे मेरे साथ और देखेंगे, आगे चलेंगे। देखो ध्यान से, ENGLISH स्पेशल बैच, जैसा कि मैंने बताया, डेज जो आपकी पढ़ाई होगी Monday to Saturday, Monday to Saturday आप पढ़ेंगे, 6 डेज टेस्ट होंगे, पीवाई क्यूज होंगे, मंडे टू सैटरडे पढ़ेंगे। डेट ये रही 18 दिसंबर से, और जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ 120 से 220 पीएम तक, जरा देखेंगे टाइम को। स्टार्टिंग 11 ओ क्लॉक से हो रही है। पहले आप पढ़ेंगे अर्थमेटिक 11 से 12, उसके बाद पढ़ेंगे क्या एडवांस यानी 12:10 से 1:10 तक, उसके बाद मैं आपको पढ़ाऊंगा ENGLISH यानी 120 से 220 तक। और मुद्दे की बात करेंगे क्या क्या आपको पढ़ाया जाएगा। This batch would include these many things. We talk about vocabulary, तो इडियम्स आपको दिए जाएंगे कितने इडियम्स आप पढ़ेंगे बैचेस में, कितने याद रखेंगे। ऐसी बात जो बिल्कुल खुलकर सारी बात कर रहा हूं। 1000, one word would be 1000 और 1500 सिनोनिम्स और ये antonyms. I hope this is clear to all of you. मेरी बात सबको समझ आ रही होगी, यस और नो? राइट। टोटल अगर आप ऐड करेंगे तो आपको क्या मिल जाएंगे, 6000। राइट, क्या 6000? और भी कई चीजें हैं जैसे कि होमोनिम्स, होमोफोन्स, पैलिंड्रोम्स, एक्रोनिम्स, बहुत सारी बातें हैं जिन्हें क्लियर किया जाएगा, यहां कवर किया जाएगा। होमोनिम्स, होमोफोन्स, हाँ, पैरोनिम्स, एक्रोनिम्स, पैलिंड्रोम्स, पोर्टमैंटू और फॉरेन फ्रेजेस, बहुत सारी बातें। ग्रामर पर हर टॉपिक को करने के बाद उस पर फोकस किया जाएगा, पीवाई क्यूज कराया जाएगा, एसएससी सब कुछ कवर करते हुए, पीवाई क्यूज को कवर करते हुए एवरीथिंग, पेपर सेट्स को करेंगे। और फिर हम कॉम्प्रिहेंशन यानी jumbled sentences, P Q R S cloze test, approx 2000 questions को करेंगे। Is a clear? Right. और देखो ध्यान से, मैंने आपको बताया इसमें क्या क्या इंक्लूड किया जाएगा। This batch would include previous year set practice in many a class, कई क्लासेस में प्रैक्टिस आपको कराई जाएगी, प्रीवियस ईयर कंप्लीट सेट्स आपको कराए जाएंगे। Vocabulary would be through audio and visual tricks. You guys must be knowing कि इसी तरह से आपको पढ़ाया जाता है ऑडियो और विजुअल ट्रिक के साथ। और एम्पल नंबर ऑफ क्वेश्चंस, पर्याप्त प्रश्नों की संख्या, प्रश्नों की संख्या रखी जाएगी पर्याप्त हर सब कैटेगरी में। सब कैटेगरी का मतलब होता है अगर मैंने वोकैबुलरी लिया तो इसकी सब कैटेगरीज हो जाएंगी idioms, one word substitution, antonym, synonyms, जी हाँ एंटोनिम ना कि एंटोनिम। Is it clear? Grammar की बात करेंगे तो उसके टॉपिक्स हो जाएंगे noun, pronoun, subject, verb agreement, conditional, उन सभी पर आपके एम्पल नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे। हम बात करेंगे पीवाई क्यूज एसएससी से, SSC, NDA, CDS, bank and other and other, yes other competitive examinations. और बड़ी बात, सोने पर सुहागा, icing on the cake now. Let me tell you one thing here, look at this point. याद रखेंगे बेसिक्स ऑफ स्पोकन ENGLISH भी आपको यहां दिया जाएगा। स्ट्रक्चर्स देकर आपको माइक पकड़ाकर हम बात करेंगे एक दूसरे से भरे बैच में, so that you guys would be rooting out public speaking phobia, demophobia, public speaking जैसी चीजें भी आपको यहां सिखा दी जाएंगी स्पोकन ENGLISH के साथ। कैसे मास को फेस करना है, कैसे कॉन्फिडेंस को बूस्ट करना है, वो बात आपको बताई जाएगी। और लॉजिकल, याद रखना ये बात जो मैं बताने जा रहा हूं, लॉजिकल मल्टीटास्किंग 360 डिग्री अप्रोच, ये क्या होता है जरा ध्यान से समझने की कोशिश करना। क्या 360 डिग्री अप्रोच का मतलब ये है कि चीजें आपको बहुत वर्सटैलिटी के साथ सिखाई जाएंगी। क्यों? मैं जो ग्रामर कराऊंगा या जो वोकैबुलरी कराऊंगा, मैं पैसेज बनाकर आपको पढ़ाऊंगा, वर्ड को जोड़कर पैसेज बना दूंगा, उसके बाद उसके नीचे क्वेश्चंस दिए जाएंगे, जिन क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट करेंगे अनसीन पैसेज समझकर। तो एक पंथ दो काज आपने अभी तक सुने हुए हैं, अब एक पंथ होंगे कई काज। कहते हैं, कहते हैं क्या, सतसैया के द्योरे ज्यो नाविक के तीर, देखन में छोटे लगे और घाव करें गंभीर। याद रखना, ट्रिक्स बहुत छोटी होंगी लेकिन बहुत काम की, बहुत कामयाब ट्रिक्स होंगी जो आपको दी जाएंगी, इस बात का ध्यान रखेंगे। और देखो जो मैं आपको बता रहा हूं, थैंक यू, थैंक यू बोलने से पहले एक बड़ी बात मैं आपको बता दूं, अगर आप इंडिविजुअल, इंडिविजुअल मैं आपको बता दूं, अगर आप सेपरेट बैचेस लेते हैं तो मैं आपको बता दूं जो फी स्ट्रक्चर है, यहां देख ले ध्यान से, फी स्ट्रक्चर की बात कर लेता हूं। सेपरेट अगर आप लेते हैं तो लुक हियर, आपके पास सेपरेट लेने पर, ENGLISH सेपरेट लेने पर 5000 फी आपने पे करनी होगी, और अगर आप मैथ्स लेते हैं अलग इंडिविजुअल तो आपने क्या देना होगा, 5000। But if you buy combined batch, यानी दोनों ही चीजें अगर आप पढ़ते हैं कंबाइंड, कंबाइंड, तो you will have to pay 7000, that's the fee. तो इस बार कमर कस लो और आपकी मेहनत, हमारा साथ, सरकारी नौकरी होगी आपके हाथ। Guys, catch you in some other video soon. Till then, bye bye, take care, stay safe, stay healthy. जय हिंद, जय भारत।